हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों SSC CHSL exam का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। आज 1 जुलाई 2024 को हम सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस कवर करेंगे। इससे पहले हम फर्स्ट शिफ्ट का जो वीडियो है ऑलरेडी, अगर आपने तो जरूर से देखिएगा, क्योंकि पूरे के पूरे 25 एग्जाम में पूछे गए वो हमने आपको कवर करवाए। साथ ही हमने इंग्लिश मैथ्स रीजनिंग के टॉपिक भी पूरे आपको बताए जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बने। आइए हम सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस अब देख लेते हैं। अब गाइज यहाँ पर हमने एक और चीज़ आपको बता दें, इस वीडियो की अगर आप चाहते हैं कि पीडीएफ आपको मिले तो आप टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी। इसके अलावा हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिएगा। क्लियर है गाइज? आपका आगे आने वाले किसी भी दिन किसी भी शिफ्ट में एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर क्वेश्चन जरूर से सेंड कर सकते हैं, ताकि हम आपको सबसे सटीक हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जो क्वेश्चन है उसका रिव्यू या एनालिसिस आपको दे पाएँ। तो आप जरूर से सेंड करिएगा जब भी आपका एग्जाम हो। आज हमें जो क्वेश्चन भेजे हैं ये नैतिक राय जी जो कि जोधपुर राजस्थान से हैं, रश्मि चौधरी जी जो कि इंदौर से हैं, इसके अलावा अनिकेत यादव जी जो कि लखनऊ से हैं, लखनऊ प्रदेश से, विजय राजौरिया जी, इन सभी ने काफ़ी अच्छे तरीके से क्वेश्चंस बताए। यहाँ तक कि उन्होंने पूरे पूरे क्वेश्चंस हमें बता दिए जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आइए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं जीके जीएस करंट अफेयर से। हमारा पहला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, 2023 क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी की। 2023 में क्रिकेट वर्ल्ड कप की जो मेजबानी की ये की भारत के द्वारा, भारत के द्वारा ये की गई, यानी कि इंडिया ने इसकी मेजबानी की है। आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 टूर्नामेंट तेरहवां संस्करण था इसका ये, और ये जो कब हुआ है बेसिकली ये अक्टूबर नवंबर 2023 में भारत में आयोजित किया गया। प्रतियोगिता पहली बार पूरी तरह से भारत में आयोजित की गई थी ये, क्लियर है, पहली बार था जब ये पूरी प्रतियोगिता भारत में आयोजित हुई थी। पहले की तीन घटनाएं अगर अपन देखें तो 1987, 1996 और 2011, यानी कि उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ छियानवे और 2011 को आंशिक रूप से वहां आयोजित किया गया था। टूर्नामेंट मूल रूप से 9 फरवरी से 26 मार्च 2023 तक होने वाला था। नामीबिया, जिम्बाब्वे और दक्षिण अफ्रीका के साथ अक्टूबर नवंबर 2027 में पहली बार पुरुष क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी करेगा, तो ये करेगा 2027 में। और ये जो आयोजन है आखिरी बार 2003 में दक्षिण अफ्रीका और जिम्बाब्वे के में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान कहाँ स्थित है? सही जवाब उत्तरकाशी रहेगा। नेहरू पर्वतारोहण संस्थान है ये, और ये उत्तरकाशी में है। क्लियर है? पर्वतारोहण क्या है? तो ये एक ऐसा खेल है जिसमें ऊंचे जो पहाड़ होते हैं उन पर चढ़ना शामिल होता है, और इसमें मुख्य रूप से पहाड़ के उच्च जो बिंदु होते हैं, यानी कि जो टॉप होता है पहाड़ का या शिखर होता है, उस तक पहुंचना या पहुंचने का प्रयास करना इसमें शामिल होता है, उसी को पर्वतारोहण कहते हैं, जो चढ़ाई का आनंद लेने के लिए किया जाता है। पर्वतारोहण मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक अल्पाइन होता है और दूसरा होता है एक्सपी एक्सपीडिशन। तो याद रखिएगा अल्पाइन और एक्सपीडिशन ये होता है आपका, और एन I am एन I am यानी कि पर्वतारोहण जो संस्थान है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान, इसकी जो स्थापना है ये 14 नवंबर सोलह को उत्तरकाशी उत्तराखंड में हुई थी। इसकी शुरुआत भारत के पहले ही प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनके सम्मान में की गई थी, जो पर्वतों के शौकीन थे और जबरदस्त महत्वाकांक्षा रखते थे। नेहरू पर्वतारोहण संस्थान एन I am इसका शॉर्ट फॉर्म है। इसको भारत के प्रमुख पर्वतारोहण संस्थानों और एशिया के सबसे सम्मानित पर्वतारोहण संस्थानों में से एक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, तेरी मिट्टी में मिल जावा ये गाना है किस फिल्म का है, ये आपसे क्वेश्चन बना है। तो तेरी मिट्टी में मिल जावा सॉन्ग जो है ये केसरी का है, 2019 में आई थी, आप सभी को बताइए। इस गाने को गाया है भजन संगीत के मशहूर गायक विजय जोगी ने। और तेरी मिट्टी में मिल जावा एक भारतीय हिंदी फिल्म केसरी जो कि 2019 में आई थी, इसका गीत है जो भारतीय सैनिकों और उनके साहस और बलिदान को समर्पित माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, ट्रिपल आर फिल्म यानी कि ट्रिपल आर जो मूवी है इसके नाटू नाटू को गाने को कौन सा अवार्ड मिला, ये क्वेश्चन बना है। तो इसको सर्वश्रेष्ठ मूल गीत के लिए ऑस्कर पुरस्कार दिया गया। पिचानवे पिचानवे अकादमिक पुरस्कार समारोह में एस एस राजामौली की फिल्म ट्रिपल आर के नाटू नाटू गीत ने सर्वश्रेष्ठ मूल गीत के लिए ऑस्कर जीतने वाली पहली भारतीय फिल्म बनकर इतिहास रच दिया। ये फिल्म स्वतंत्रता सेनानी कोमाराम भीम और अल्लूरी सीताराम राजू के जीवन से प्रेरित है। एक अन्य भारतीय प्रविष्टि द एलिफेंट विस्पर्स ने भी सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर जीता है। अगर बात करें ट्रिपल आर द्वारा जीते गए पुरस्कार की, तो ट्रिपल आर जो मूवी है इसके द्वारा कई सारे पुरस्कार जीते गए हैं। 20 फरवरी 2023 को मुंबई में घोषित Dada Saheb Phalke international film festival award में ट्रिपल आर ने international film of the year का पुरस्कार जीता। इसके बाद में जनवरी 2023 में क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 में ट्रिपल आर ने दो पुरस्कार जीते, एक सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म के लिए और दूसरा सर्वश्रेष्ठ गीत नाटू नाटू के लिए। इसने गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड में नाटू नाटू के लिए सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का पुरस्कार भी जीता। ट्रिपल आर ने पचासवें सेटर्न अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार भी जीता। इसके अलावा एस एस राजामौली ने अपनी फिल्म ट्रिपल आर के लिए New York film critics circle में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का शीर्षक पुरस्कार यानी कि शीर्ष पुरस्कार जीता। तो इतने सारे जो पुरस्कार है ये ट्रिपल आर मूवी ने अपने नाम किए हैं, तो आप याद रखिएगा, इन्हीं में से क्वेश्चन आपका ये बना है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का लोक नृत्य कौन सा है? तो उत्तराखंड के कई सारे नृत्य हैं, जैसे कि बरदा नाटी हो गया, छोलिया हो गया, भोटिया हो गया, चौफला, झुमेलो और इसके अलावा थड़िया और चंचरी नृत्य। तो ये सारे कहाँ के हैं? ये उत्तराखंड के लोक नृत्य हैं, इन्हीं में से क्वेश्चन बना होगा। बरदा नाटी की बात करें तो बरदा नाती उत्तराखंड जिसकी राजधानी देहरादून है, इसका यहाँ का एक प्रसिद्ध नृत्य है। यह एक प्रकार का नृत्य है, याद रखिएगा, जो जौनसार भवर के लोगों द्वारा किया जाता है, जो चक्राता हिल स्टेशन में स्थित है। और ये डांस प्रकार ज़्यादातर विभिन्न अवसरों पर जैसे कि जौनसार जनजाति द्वारा किया जाता है, इसे कहानी कहने के तरीके से भी किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है नाइफ, ये एक उपन्यास है, तो नाइफ जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? सही जवाब हो जाएगा सलमान रुश्दी। ब्रिटिश अमेरिकी लेखक है सलमान रुश्दी। इन्होंने अपना संस्मरण नाइफ जारी किया, जिसमें उन्होंने 2022 में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में चाकू लगने के कष्टदायक अनुभव और कैसे उन्होंने इस घातक घटना पर काबू पाया इसका वर्णन किया। न्यूयॉर्क राज्य में एक कला समारोह में मंच पर चाकू से हमला करने वाले एक हमलावर द्वारा किए गए हमले में सलमान रुश्दी की एक आंख की रोशनी चली गई थी। तो बेसिकली उन्होंने इस उपन्यास या इस पुस्तक जो है इसमें इसी के बारे में पूरा जिक्र किया, नाइफ के बारे में। नाइफ ही इसको शीर्षक इन्होंने दिया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 136, अनुच्छेद 136 किससे रिलेटेड है? सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अपील करने की विशेष अनुमति से जुड़ा हुआ है आर्टिकल 136। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 136 सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अपील करने की विशेष अनुमति से जुड़ा है। इस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय अपने विवेकानुसार भारत के किसी भी न्यायालय या न्यायाधिकरण, सैन्य न्यायाधिकरण, कोर्ट मार्शल को छोड़कर किसी भी निर्णय, डिग्री, अवधारणा, दंडादेश या आदेश के खिलाफ अपील करने की विशेष अनुमति दे सकता है। यह अनुमति किसी खास विषय या न्यायालय तक सीमित नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय के पास तथ्य, कानून या दोनों से जुड़े मामलों पर विचार करने का विवाद विवेकाधिकार भी है। अगला क्वेश्चन है, 2023 में भौगोलिक संकेतक यानी कि जी I tag में किसे शामिल किया गया? काफी सारी चीजों को शामिल किया गया अलग अलग स्टेट में, क्लियर है। तो हमने लिस्ट डाल दी है यहाँ पर, देखिए पूरी लिस्ट डली हुई है, तो आप यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल आपको बता दें। देखिए जी आई यहाँ पर एग्जैक्ट ऑप्शन नहीं, नहीं तो बता देते हैं हम कि क्या आंसर आएगा। आप कमेंट में चार ऑप्शंस बता दीजिएगा, हम आंसर आपको बता देंगे। जीआई टैग सूची में हाल ही में जोड़े गए उत्पादों के साथ 2023 भारत में जीआई टैग की कुल संख्या हो गई 430 से अधिक, क्लियर है। और इसमें तेलंगाना का तंदूर लाल चना, असम का गमोचा, महाराष्ट्र का अलीबाग सफेद प्याज और लद्दाख का रक्ते कार्बो खुबानी, इन आदि उत्पादों को बेसिकली इसमें शामिल किया गया 2023 में। 2023 के लिए भौगोलिक संकेतक जीआई टैग सूची आप ले यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर हर देखिए नरसिंह पेट्टई नागस्वरम, नरसिंह पेट्टई नागस्वरम इसका नाम है। ये आप इमेज में भी देख सकते हैं, चित्र आपको इसीलिए हमने डाले यहाँ पर। ये उत्पादक की श्रेणी है यहाँ पर और ये राज्य है जहाँ पर किस राज्य के अंडर ये आता है। तो ये एक दस्तकारी है और तमिलनाडु के लिए इसको जीआई टैग मिला है। इसी तरह ये है डिंडीगुल लॉक्स, शैली चौड़ाई स्वतः महत्वपूर्ण है ना। तो आप देख सकते हैं निर्मित उत्पादन का प्रकार है ये और तमिलनाडु से रिलेटेड है। ईदू मिस्ती टेक्सटाइल हस्तशिल्प से और ये अरुणाचल प्रदेश के लिए। खोला कृषि गोवा के लिए इसको मिला है को। नेक्स्ट है श्री विल्ली पुत्तूर पलकोवा, अब ये खाद्य सामग्री है तमिलनाडु के लिए इसको दिया गया है। काजी नेमू ये कृषि से रिलेटेड असम के लिए इसको जीआई टैग मिला है।
कंडागी साड़ी हस्तशिल्प तमिलनाडु, इसका जो जीआई मिला है तमिलनाडु को मिला है। कश्मीर केसर ये है कृषि से रिलेटेड, जम्मू कश्मीर को इसका जीआई टैग मिला है। कंदमाली कृषि और उड़ीसा को जीआई टैग इसका मिला है। मणिपुरी चावल, काला चावल खाद्य सामग्री मणिपुर को मिला है नाम से। हमारा ये हस्तशिल्प है और मिजोरम को इसका जीआई दिया गया। नागो हस्तशिल्प है और इसका जीआई टैग मिला है मिजोरम को। क्लियर है। इसके अलावा केडई कनाल मलाईपुडू ये है कृषि से रिलेटेड, तमिलनाडु को इसका मिला है। रसगुल्ला देख सकते हैं खाद्य सामग्री है, उड़ीसा को इसका जीआई टैग मिला है। पलानी पंचामृतम ये खाद्य सामग्री है, तमिलनाडु को इसका जीआई टैग मिला है। और पोंडम ये एक हस्तशिल्प है, मिजोरम को दिया। आप देख सकते हैं नेक्स्ट है तवल्लोह हपुआन हस्तशिल्प है और इसका जीआई टैग मिजोरम को मिला है। तिरूर पान पत्ता जो कि तिरूर वेटिल्ला इसको कहा जाता है, कृषि से रिलेटेड है, केरल को इसका जीआई टैग मिला है। गुलबर्गा तुअर दाल जो कि कृषि से रिलेटेड है, कर्नाटक को इसका जीआई दिया गया। मिजो पुआचेई हस्तशिल्प है और इसका जीआई टैग मिजोरम को मिला है। तो ये सारे जीआई टैग हमने बता दिए जो इंपॉर्टेंट है 2023 के, तो आप देख के जाइएगा, यहीं से क्वेश्चन आपको बनाए। अगला क्वेश्चन है स्वरोजगार योजना कब शुरू हुई? एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को स्वरोजगार योजना शुरू की गई। भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित है? भाग चार आपका करेक्ट आंसर रहेगा, डीपीएसपी से रिलेटेड। भारत के नीति निर्देशक तत्व भारतीय संविधान के भाग चार में वर्णित, इसमें अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक शामिल है। डीपीएसपी प्रकृति में गैर बाध्यकारी है, जिसका अर्थ है कि वे अदालतों द्वारा उनके उल्लंघन के लिए लागू करने के योग्य नहीं है। ये सिद्धांत इस बात पर जोर देते हैं कि राज्य लोगों को आश्रय, भोजन, वस्त्र जैसी बुनियादी सुविधाएं प्रदान करके उनके कल्याण को बढ़ावा देने का प्रयास करेगा। अगला क्वेश्चन है 2022 के सूचकांक के अनुसार सबसे गरीब कौन सा है? तो बिहार हो जाएगा। क्लियर है। ये एक रिपोर्ट के आधार पर हम डेटा आपको दिखा दे रहे हैं। नीति आयोग की पहली बहुआयामी गरीबी सूचकांक एमपीआई रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अनुसार बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश भारत के सबसे गरीब राज्यों के रूप में उभरे हैं। बिहार में गरीबी जो दर है सबसे अधिक है, यानी कि इक्यावन दशमलव नाइन वन परसेंट है। इसके बाद झारखंड आता है बयालीस दशमलव एक छः प्रतिशत के साथ में, उत्तर प्रदेश है सैंतीस दशमलव सात नौ प्रतिशत के साथ में। प्रति व्यक्ति गरीबी की गणना राज्य में प्रचलित सामान्य परिस्थितियों को लेकर की जाती है। और एक और रिपोर्ट के आधार पर आपको बता रहे हैं 2022 के डेटा के अकॉर्डिंग अक्टूबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी और ऑक्सफोर्ड गरीबी और मानव विकास पहल ओपीएचआई इसने वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक एमपीआई जारी किया था। इस सूचकांक के मुताबिक बिहार जो है भारत का सबसे गरीब राज्य है, तो यहीं से आपका आंसर मिल गया।
अगला क्वेश्चन है, प्लेइंग इट माई वे पुस्तक के लेखक कौन है? सही जवाब हो जाएगा Sachin Tendulkar. Playing it my way पूर्व दिग्गज भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का नाम है। ये सचिन के साथ एक भारतीय खेल पत्रकार बोरिया मजुमदार द्वारा सह लिखित है और ये जो पुस्तक है 5 नवंबर 2014 को प्रकाशित हुई थी। गैर फिक्शन और फिक्शन दोनों श्रेणियों में सबसे अधिक बिकने वाले वयस्क हार्डबैक का रिकॉर्ड बनाया है। इस किताब में क्रिकेटर के शुरुआती दिनों, उनके 24 साल के करियर और उनके जीवन के विभिन्न पहलुओं का वर्णन किया गया है। यहाँ वह अपने पहले टेस्ट में से लेकर अपने सूबे अंतर्राष्ट्रीय शतक और इस क्षेत्र से अपनी विदाई तक के क्रिकेट सफर के बारे में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? भाग तीन को कहा जाता है। मौलिक अधिकारों वाले भाग तीन को अनुच्छेद 12 से 35 तक है, इसको भारत का मैग्ना कार्टा के रूप में वर्णित किया गया है। मैग्ना कार्टा इंग्लैंड के राजा जॉन द्वारा जारी अधिकारों का विशेष अधिकार है और यह नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर पहला लिखित दस्तावेज माना जाता है। इस संबंध में संविधान के निर्माताओं ने संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान यानी कि अधिकारों का विधेयक यहाँ से प्रेरणा प्राप्त की। भाग तीन में न्यायोचित मौलिक अधिकार की अधिकारों की एक बहुत लंबी और व्यापक सूची देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन है, सत्रिया नामक जो शास्त्रीय नृत्य है किस राज्य में किया जाता है? तो ये असम में किया जाता है। असम आपका करेक्ट आंसर रहेगा। सत्रिया नृत्य असम का शास्त्रीय नृत्य है जो सत्रिया संस्कृति का प्रतिनिधित्व करता है, जो असम के धार्मिक और सांस्कृतिक ताने बाने का आधार है। यह एक नृत्य नाटक प्रदर्शन कला है जिसकी उत्पत्ति असम के कृष्ण केंद्रित वैष्णव मठों से हुई है। इसका श्रेय पंद्रहवीं शताब्दी के भक्ति आंदोलन के विद्वान और संत महापुरुष श्रीमंत शंकरदेव को दिया जाता है। नृत्य इतिहासकार डॉक्टर सुनील कोठारी को हाल ही में सत्रिया नृत्य को लोकप्रिय बनाने के लिए असम सरकार के द्वारा माधव देव पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सत्रिया को संगीत नाटक अकादमी द्वारा वर्ष 2000 में शास्त्रीय नृत्य का दर्जा भी दिया गया। अगला क्वेश्चन है, 2023 में भारत की जी प्रेसिडेंसी के लिए मुख्य समन्वयक कौन थे? हर्षवर्धन श्रृंगला आपका करेक्ट आंसर रहेगा। हर्षवर्धन श्रृंगला इनको 2023 में भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के लिए मुख्य समन्वयक नियुक्त किया गया और उन्होंने पहले भारत के विदेश सचिव और संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के राजदूत, बांग्लादेश के उच्चायुक्त और थाईलैंड के राजदूत के रूप में काम किया है। अगला क्वेश्चन है, नमामि देवी गंगे या नमामि गंगे में कौन सी योजना शामिल नहीं है? इस तरह से क्वेश्चन उन्होंने हमें बताया है। हो सकता है कुछ इस तरह से उसका पैटर्न हो। नमामि गंगे कार्यक्रम के स्तंभों में से कौन सा नहीं है, जिनका उद्देश्य राष्ट्रीय गंगा नदी के प्रदूषण संरक्षण, कायाकल्प को प्रभावी ढंग से कम करना है, कृषि अपशिष्ट नियंत्रण, ये इसमें शामिल नहीं है, ध्यान रखिएगा। इस कार्यक्रम के स्तंभ में कौन कौन से शामिल है? देखिए, नमामि गंगे कार्यक्रम के मुख्य स्तंभ इस प्रकार है, जैसे कि अवशिष्ट जल निर्मलीकरण, और यहाँ ऑप्शन है कृषि अवशिष्ट नियंत्रण, ये नहीं है इसमें शामिल। इसमें है कृषि से रिलेटेड तो कोई बात ही नहीं की जाएगी क्योंकि नदी है ये। अपशिष्ट जल निर्मलीकरण, रिवर फ्रंट निर्मलीकरण, नदी सतह की सफाई, जैव विविधता, औद्योगिक अपशिष्ट नियंत्रण, औद्योगिक अपशिष्ट नियंत्रण ना कि यहाँ पर कृषि अपशिष्ट नियंत्रण, है ना। तो यहीं से ये ऑप्शन बना है आपका ग्राम। तो ये सारे इसमें शामिल है, इसके मुख्य स्तंभ है। ये कृषि वाला इसका मुख्य स्तंभ नहीं, क्योंकि कृषि की यहाँ पर कोई बात ही नहीं है। नमामि गंगे कार्यक्रम, नमामि गंगे कार्यक्रम एक एकीकृत संरक्षण मिशन है। इसे जून 2014 में केंद्र सरकार द्वारा 20,000 करोड़ रुपए के बजट के परिव्यय के साथ मुख्य कार्यक्रम के रूप में अनुमोदित किया गया था। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय गंगा नदी के प्रदूषण संरक्षण और कायाकल्प के प्रभावी उन्मूलन को दोहरे उद्देश्यों को पूरा करना है। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण बैंक की स्थापना किसने की? मोहम्मद यूनुस द्वारा की गई ग्रामीण बैंक की स्थापना। मोहम्मद यूनुस एक बांग्लादेशी बैंकर, उद्यमी, अर्थशास्त्री हैं जो ग्रामीण बैंक के संस्थापक थे। ग्रामीण बैंक की स्थापना माइक्रो क्रेडिट और माइक्रो फाइनेंस माइक्रो फाइनेंस की अवधारणाओं को आगे बढ़ाने के लिए 2006 में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित इनको किया गया। मोहम्मद यूनुस को 1984 उन्नीस सौ चौरासी में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें उन्नीस सौ नवासी में आगा खान पुरस्कार और उन्नीस सौ चौरानवे में विश्व खाद्य पुरस्कार, उन्नीस सौ छियानवे में अंतर्राष्ट्रीय साइमन बोलीवर पुरस्कार, उन्नीस सौ अंठानवे में प्रिंस ऑफ एस्टूरियस पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। कई सारे पुरस्कार इनको दिए गए, तो आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, देश कौन सी पंचवर्षीय योजना की विशेषता है? अब यहाँ पर कोई सी विशेषता दे रखी थी, क्लियर है, जिन्होंने भी इस क्वेश्चन को बताया उन्हें एग्जैक्ट याद नहीं रहा है कि कौन सी विशेषता दे रखी थी, उनको बस इतना याद रहा कि पंचवर्षीय योजना की कोई सी विशेषता थी। तो ये ऐसा पूछा था कि ये जो विशेषता है ये किस पंचवर्षीय योजना की है, इस तरह से पूछा था। देखिए पहली पंचवर्षीय की योजना की बात करें तो स्वतंत्रता के बाद भारत के विकास में इसकी अहम भूमिका थी और इस योजना ने कृषि उत्पादन को बढ़ावा दिया, देश में औद्योगिकरण की शुरुआत की, साथ ही इसने सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के लिए भी खास व्यवस्था बनाई थी। तो ये इसका बेसिकली विशेषता थी। आठवीं पंचवर्षीय योजना, इस योजना में सकल घरेलू उत्पाद की औसत विकास दर पाँच दशमलव छह प्रतिशत रखी गई थी। ज्यादातर वित्त पोषण घरेलू संसाधनों से किया जाना। तेरहवीं की बात करें तो इस योजना के मुताबिक साल दो हज़ार सत्रह अठारह से इक्कीस बाईस के बीच पूंजीगत खर्च में बारह प्रतिशत, परिचालन और रखरखाव खर्च में आठ दशमलव आठ प्रतिशत और मुद्रास्फीति में के लिए आठ प्रतिशत की बढ़ोतरी दर मानी गई है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, बादामी के चालुक्य, बादामी के चालुक्य किसके अधीन थे? तो ये कदम राजवंश के अधीन था, ध्यान रखिएगा। बादामी के चालुक्य पाँच सौ तैंतालीस ईस्वी तक कदम राजवंश के अधीन थे। चालुक्य वंश की स्थापना की थी पुलकेशिन प्रथम ने पाँच सौ तैंतालीस ईस्वी में की थी और उनके वंशजों को बादामी के चालुक्य के नाम से जाना जाता था। क्लियर है। पुलकेशिन प्रथम ने वातापी यानी कि कर्नाटक के बागलकोट जिले के आधुनिक बादामी को अपने नियंत्रण में ले लिया और इसे अपनी राजधानी बना लिया। बादामी के चालुक्यों ने समकालीन कर्नाटक से लेकर महाराष्ट्र गुजरात तक शासन किया था।
अगला क्वेश्चन है 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? तो भारत को पूर्ण गणतंत्र घोषित किया गया था 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 21 तोपों की सलामी के साथ ध्वजारोहण किया और भारत को पूर्ण गणतंत्र जो है घोषित किया था। इस दिन भारत का संविधान भी लागू हुआ था, जिसे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने अपनाया था। क्लियर है? इस संविधान ने लोकतांत्रिक सरकार प्रणाली के साथ एक स्वतंत्र गणराज्य बनाने की दिशा में भारत के आंदोलनों को पूरा किया। और इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाने के पीछे की वजह यही है कि 1930 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसी दिन भारतीय स्वतंत्रता की घोषणा की थी। अगला क्वेश्चन है, होयसला वंश के संस्थापक कौन है? नृप कामा द्वितीय। होयसला वंश के संस्थापक हैं, याद रखिएगा, नृप कामा द्वितीय या नृप काम द्वितीय होयसला वंश का संस्थापक था, जिसने कर्नाटक के मलनाड क्षेत्र में शासन किया था। होयसला साम्राज्य ने कर्नाटक के एक बड़े हिस्से और आंध्र सहित तमिलनाडु के कुछ हिस्से में दसवीं से चौदहवीं शताब्दी तक शासन किया था। होयसला जो राजवंश है, इसकी राजधानी हेलविड बेलूर थी। होयसला साम्राज्य द्वारा निर्मित तीन बड़े सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में सोमनाथपुरा का केशव मंदिर, वेलूर के चिन्नाकस मंदिर और हलेबिदु में होइले सेवा मंदिर, ये जो मंदिर है शामिल है। अगला क्वेश्चन है हमारा कंप्यूटर से एम एस एक्सेल से क्वेश्चन बना था आपसे, एम एस एक्सेल से, क्लियर है। अब एग्जैक्ट जो क्वेश्चन है वो नहीं मिल पाया, बट हमने टॉपिक बता दिया आपको। जूनियर निशानेबाजी विश्व कप किसने जीता? संयम ने जीता जूनियर निशानेबाजी विश्व कप 2023। इसमें चंडीगढ़ के संयम ने गोल्ड मेडल जीतकर भारत को स्वर्णिम जो जीत दिलाई या शुरुआत दिलाई। महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल प्रतियोगिता में संयम ने पहला स्थान हासिल किया और संयम ने फाइनल में दो सौ अड़तीस अंक हासिल किए। दक्षिण कोरिया की किम मिन सेओ दूसरे स्थान पर इसमें रही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन तार युक्त वाद्ययंत्र नहीं है? तबला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय शास्त्रीय संगीत का अभिन्न अंग ताल वाद्य है। इसमें हाथ से बजाए जाने वाले दो ड्रम होते हैं, छोटा डायन और बड़ा बयान। दयान आमतौर पर लकड़ी से बना होता है, जबकि बायन में धातु या मिट्टी का शरीर होता है। जटिल लय और पैटर्न बनाते हुए अंगुलियों और हथेलियों से बजाया जाता है। बहुमुखी शास्त्रीय भक्ति, फ्यूजन संगीत सहित विभिन्न शैलियों में उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रॉबर्ट ब्राउन ने कोशिका के केंद्रक में की खोज किस वर्ष की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में की थी कोशिका के केंद्रक की खोज। स्कॉटिश वनस्पति शास्त्री रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में कोशिका के केंद्रक की खोज की। एक नाभिक यूकेरियोटिक कोशिका में पाए जाने वाला एक अंग है और यह झिल्लियों से घिरा होता है। तो गाइज यहाँ पर हमने 25 जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस चैप्टर में भी हमने पूरे के पूरे आपको बता दिए हैं, जो भी एग्जैक्ट 100% ऑथेंटिक है जो हमें बताए थे पूरा हमने यहाँ पर कवर करवा दिया। इंग्लिश की ओर आगे बढ़ते हैं। क्लोज से पांच क्वेश्चन में, आइटम से दो क्वेश्चन है, फिल्टर और आर्टिकल से क्वेश्चन बने, फिलर आर्टिकल वाले क्वेश्चन थे, सेंटेंस से दो क्वेश्चन, नरेशन से दो तीन है, एंटोनियम से दो क्वेश्चन है और सिनोनियम से भी क्वेश्चन आपके बने हैं। एरर से तीन क्वेश्चन है, स्पेलिंग से दो क्वेश्चन है, वॉइस से एक क्वेश्चन है, पी से भी एक क्वेश्चन है। मैथ में बात करें एस आई सी से एक क्वेश्चन, नंबर सिस्टम से नहीं है। सरलीकरण से दो question, two D three D mensuration से एक है, प्रतिशत से दो, लाभानी से एक क्वेश्चन पूछा गया, समय कार्य से दो, रेलगाड़ी से नहीं था, औसत चाल दूरी से एक से दो, क्लियर है। डीआई से एक क्वेश्चन था, पाई चार्ट से दो से तीन क्वेश्चन, जेब्रा से एक क्वेश्चन, एलसीएम एचसीएफ से एक क्वेश्चन, बोडमास से एक क्वेश्चन, कमेटी से एक क्वेश्चन आपका, प्रायिकता एक बना है शतरंज वाला, घनाभ से एक है, सरल से एक है, आयु से एक है, अनुपात से एक है और विभाजित वाला भी एक बना है। विभाजित सुबह वाले में भी नौका पूछा था, अभी नौका आपका पूछा गया। रीजनिंग में कोडिंग डिकोडिंग से दो से तीन क्वेश्चन बने हैं, एनालॉजी से दो क्वेश्चन है, सिमिलर सेट से एक है, नंबर सीरीज से एक से दो है, संबंध से एक है, रिपीटेड सीरीज से एक है, अल्फाबेट सीरीज से एक है, पाँच से दो पूछे गए, मैथमेटिकल ऑपरेशन से दो से तीन है, सिलोज्म से एक है आपका, इसके अलावा क्लासिफिकेशन से एक है, कैलेंडर से दो है, मिरर इमेज से दो क्वेश्चन बने हैं। अगली आकृति कौन सी होगी, एक से दो, और आकृति में त्रिभुज गिनना, इससे भी एक क्वेश्चन बना है। हमने आपको चारों सब्जेक्ट का ओवरव्यू दे दिया है, हिंदी जीके यानी कि जीके, इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग, चारों सब्जेक्ट का अलग अलग बता दिया कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अब तक हमने आपको फर्स्ट सेकंड शिफ्ट दोनों का एनालिसिस करा दिया और यहाँ तक कि आपको काफ़ी ज़्यादा हद तक आइडिया लगा होगा कि आपका पैटर्न किस तरफ जा रहा है, किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन रहे हैं। तो आप सभी ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिएगा इन वीडियोस को, क्योंकि हम हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जो क्वेश्चन है वही आपको बताते हैं एग्जाम में डेफिनेटली पूछे गए हैं। पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है गाइस कि वीडियो को लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।